Namaskar दोस्तों, Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम विवेक कुमार, मेरे पास है यहाँ पर सैमसंग के दो लेटेस्ट लॉन्च 5G device, जो है यहाँ पर F23 5G और दूसरा है M13 5G। और आज हम करेंगे दोनों ही फ़ोन का कंपैरिजन, देखेंगे क्या डिफरेंस है आपको यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में देखने के लिए मिलता है और क्या प्राइस यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का रहने वाला है। तो सबसे पहले बात अगर डिज़ाइन की करें यहाँ पर, तो F23 5G में बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप और सैमसंग की ब्रांडिंग, एक flash light just like Samsung Galaxy M52। वहीं बात करें सैमसंग गैलेक्सी M13 की, तो यहाँ पर आपको डुअल कैमरा मिलता है, बैक में फ्लैश लाइट, और ये जो डिज़ाइन पैटर्न है ये यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी M13 4G या A13 का हम बोल सकते हैं। यहाँ पर डुअल कैमरा है, तो ओवरऑल डिज़ाइन के मामले में यहाँ पर बेहतर F23 ही लग रहा है। बाकी आप कमेंट करके बता सकते हैं। बात अगर फिजिकल डिज़ाइन करें तो थिकनेस में यहाँ पर F23 की थिकनेस है 8.4 mm, वहीं M13 5G की थिकनेस है 8.8 mm। दोनों ही फ़ोन के राइट साइड में आपको पावर की और वॉल्यूम की मिल जाता है। फिंगरप्रिंट दोनों ही फ़ोन का आपको पावर की में ही देखने के लिए मिलेगा। तो अभी तक कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर बात करें टॉप साइड की, तो यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में नॉइज़ कैंसिलेशन माइक है और कुछ नहीं है। लेफ्ट साइड में दोनों ही फ़ोन में सिम ट्रे आपको मिल जाता है, यहाँ पर आप अपने सिम और मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर पाएंगे। वहीं बॉटम साइड में यहाँ पर आपको दोनों ही फ़ोन का स्पीकर, चार्जिंग जैक, माइक और ईयरफोन जैक मिल जाता है। दोनों ही phone type C charging support करते हैं। साथ ही बात करें अगेन बैक साइड की, तो देखिए एक और बार बैक साइड यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप बताइए किस फ़ोन की बैक साइड आपको ज़्यादा अच्छी लग रही है। मेरे को F23 ज़्यादा पसंद आ रहा है। अब यहाँ पर दोनों ही फ़ोन को बूट कर लेते हैं और देखते हैं इंटरनल हार्डवेयर में यहाँ पर क्या डिफरेंस दोनों ही डिवाइस में आपको देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों दोनों डिवाइस यहाँ पर हो चुके हैं बूट, और सबसे पहले बात करते हैं अब डिस्प्ले की। F23 में आपको मिलती है 6.6 इंच की फुल HD plus display, और वहीं M13 5G में आपको मिलती है 6.5 इंच की HD plus display. बात करें प्रोटेक्शन की, तो F23 पर गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है, वहीं M13 पर गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन आपको मिल जाता है। तो हर मामले में यहाँ पर F23 की डिस्प्ले ज़्यादा बेहतर है M13 5G से। ये है यहाँ पर कुछ पैनल दोनों ही फ़ोन का। यहाँ पर सबसे पहले एक जो डिफरेंस मेरे को दिख रहा है वो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग, जो कि यहाँ पर आपको M13 5G में नहीं मिलेगा। बाकी quick share, near by share ये दोनों ही डिवाइस में आपको मिलता है। स्मार्ट व्यू का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिया गया है एम तेरह sorry F23 5G में। और बाकी eye comfort, dark mode, do not disturb, QR code scanner ये दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर कॉमन है, और यहाँ पर भी सारे ऑप्शन जो है वो कॉमन है। एक NFC का ऑप्शन जो आपको एफ F23 में दिया गया है वो यहाँ पर M13 5G में नहीं है। बाकी सिक्योर फोल्डर दोनों ही डिवाइस में है, यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस भी दोनों ही डिवाइस में है, किड्स मोड भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल कुछ ही फीचर्स हैं, जैसे कि यहाँ पर NFC हो गया, म्यूजिक शेयर दोनों ही फ़ोन में है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन हो गया। तो ये मेन फीचर्स हैं जो कि यहाँ पर M13 5G में आपको देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं। बात अगर करते हैं हार्डवेयर की, तो ये है दोनों फ़ोन का अबाउट फ़ोन सेक्शन और यहाँ पर हम आ गए हैं दोनों फ़ोन के सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में। तो यूआई यहाँ पर दोनों फ़ोन का सेम है 4.1। बात करते हैं यहाँ पर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो वो भी यहाँ पर सेम है, एंड्रॉयड 12 दोनों ही डिवाइस में आपको मिलता है। वहीं अगर हम बात दोनों ही फ़ोन के प्रोसेसर की करते हैं, वहाँ डिफरेंस है। Samsung Galaxy F23 में आपको मिलता है Snapdragon seven fifty octa core processor जो कि 8 नैनोमीटर पर वर्क करता है और एडिनो 619 यहाँ पर जीपीयू है। वहीं एम तेरह फाइव जी की बात करें तो यहाँ पर Dimensity seven hundred octa core processor मिलता है जो कि सेवन नैनोमीटर पर वर्क करता है और यहाँ पर G P U Mali G fifty seven M C two है। बैटरी की बात करें, दोनों ही फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। और बात वेरिएंट की अगर करें तो एफ ट्वेंटी थ्री में four one twenty eight, six one twenty eight के दो वेरिएंट हैं। वहीं एम तेरह फाइव जी में फोर सिक्सटी फोर और सिक्स वन ट्वेंटी एट के दो वेरिएंट हैं। तो ये है दोनों फ़ोन का हार्डवेयर। अगर मैं बात करूँ नैनोमीटर के हिसाब से तो यहाँ पर डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर हम बात करते हैं ग्राफिक्स के हिसाब से और जीपीयू के हिसाब से तो वहाँ पर स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाता है। बात करें दोनों फ़ोन के यूआई फीचर्स की, तो देखिए यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में लगभग सेम यूआई फीचर्स आपको मिल जाएंगे। दोनों ही फ़ोन में सेम यूआई है 4.1, डिजिटल वेलबींग, एडवांस फीचर्स में चेक करते हैं तो यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में सीएमसी है, continue app to other device, Android Auto, quick share, labs का ऑप्शन है, साइट की मैनेजमेंट दोनों ही फ़ोन में है, मोशन एंड जेस्चर दोनों ही फ़ोन में सेम है, lift to wake, double tap to turn on screen, turn off turn off screen, keep screen while viewing, alert और ये टर्न ऑन म्यूट और फिंगर सेंसर जेस्चर, तो दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर सेम है। अब देखिए यहाँ पर स्क्रीनशॉट और स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन एफ ट्वेंटी थ्री में है, जबकि एम तेरह में स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है। बाकी दोनों ही फ़ोन में गेम लॉन्चर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा और वीडियो कॉल इफेक्ट का एक नया फीचर्स है जो कि यहाँ पर आपको Samsung Galaxy F F twenty three में देखने के लिए मिलता है। ये फीचर्स आपको एम थर्टीन में देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाकी गेम लॉन्चर दोनों ही डिवाइस में है, डुअल मैसेंजर यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में आपको मिल जाता है। तो ये छोटे छोटे फीचर्स हैं जो कि एफ ट्वेंटी थ्री को बेहतर बनाते हैं कंपेयर अगर हम करें एम थर्टीन से। बाकी यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी में आपको फेस लॉक और फिंगरप्रिंट मिल जाता है। अब यहाँ पर ऐड करते हैं अपना फेस और फिंगर, फिर देखते हैं परफॉर्मेंस किस डिवाइस की ज़्यादा बेहतरीन आपको देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने ऐड कर लिया है दोनों ही फ़ोन में फेस और फिंगरप्रिंट। अब बारी परफॉर्मेंस की आती है, वो चेक करते हैं यहाँ पर किस फ़ोन की परफॉर्मेंस ज़्यादा बेहतरीन है। सबसे पहले बात यहाँ पर करते हैं दोनों फ़ोन के फिंगरप्रिंट की। तो M thirteen five G का फिंगरप्रिंट फर्स्ट टाइम में अनलॉक नहीं हुआ है, लेकिन फिंगरप्रिंट उसका फास्ट है, ये आप देख सकते हैं। दोनों फ़ोन का फिंगरप्रिंट बिल्कुल सेम टाइम पर वर्क कर रहा है। फेस लॉक की अगर बात करते हैं यहाँ पर तो एफ ट्वेंटी थ्री फर्स्ट टाइम में जल्दी अनलॉक हुआ है, एक और बार ट्राई करते हैं तो इस बार भी एफ ट्वेंटी थ्री जल्दी अनलॉक हुआ है, एक और बार यहाँ पर ट्राई कर लेते हैं और इस बार भी एफ ट्वेंटी थ्री जल्दी अनलॉक हुआ है। तो फिंगरप्रिंट में यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन अगर बात फेस लॉक की करते हैं तो वहाँ पर Samsung Galaxy F twenty three थोड़ा फास्ट परफॉर्मेंस आपको दिखाता है। तो ये हुआ हमारा सिक्योरिटी। बाकी theme, home screen, wallpaper, lock screen, display, notification, sound and vibration, connection, ये सारे फीचर दोनों ही फ़ोन में कॉमन है। तो अभी तक हमने देखा यहाँ पर डिस्प्ले एफ़ ट्वेंटी थ्री का बढ़िया है, डिज़ाइन भी अच्छा है, हार्डवेयर भी अच्छा है और यू आई फीचर्स भी यहाँ पर एफ़ ट्वेंटी थ्री में आपको ज़्यादा दिए गए हैं। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन के कैमरे की। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में मेन कैमरा जो है वो 50 मेगापिक्सल का है एफ वन पॉइंट एट के साथ में। एक छोटा डिफरेंस यहाँ पर ये है कि यहाँ पर आपको एफ़ ट्वेंटी थ्री में एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है। वहीं एम थर्टीन में जो सेकंड कैमरा है वो है टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंस के लिए, अगर यानी कि वहाँ पर अल्ट्रा वाइड और मैक्रो कैमरा आपको नहीं मिलता। तो अगर हम बात करें दोनों ही फ़ोन के कैमरा फीचर्स की, तो देखते हैं यहाँ पर क्या क्या डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलता है। ये दोनों ही फ़ोन का मेन फोटो मोड है। एफ़ ट्वेंटी थ्री में अल्ट्रा वाइड है, एम थर्टीन में अल्ट्रा वाइड यहाँ पर आपके लिए नहीं मिलेगा। बाकी अदर फ्लैश का ऑप्शन है यहाँ पर आपको दोनों ही फ़ोन में फेस और ब्यूटी का ऑप्शन मिल जाएगा। एफ़ ट्वेंटी थ्री में आपको माई फिल्टर्स का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, यानी कि अपना खुद का फिल्टर आप क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पर। और साथ ही ये है यहाँ पर दोनों ही फ़ोन का पोर्ट्रेट मोड, जहाँ पर दोनों फ़ोन में बैकग्राउंड ब्लरनेस का एडजस्टमेंट है और स्क्रीन स्मूथनेस का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। फन मोड यहाँ पर एफ़ ट्वेंटी थ्री में आपको मिलता है। फन मोड काफ़ी कमाल का फीचर सैमसंग ने दिया है एफ़ ट्वेंटी थ्री में। ये डायरेक्टली स्विच करता है स्नैपचैट पर, यानी कि आपको अलग से स्नैपचैट डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है और फोटो एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये डायरेक्ट गैलरी में जाते हैं। ये यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग मोड, जहाँ पर अल्ट्रा वाइड आपको एफ़ ट्वेंटी थ्री मिल जाएगा और उससे भी खास यहाँ पर वी डी आई एस आपको मिल जाता है एफ़ ट्वेंटी थ्री में, यानी कि ब्लर फ्री आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। और साथ ही यहाँ पर यू एच डी तक का वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट आपको एफ़ ट्वेंटी थ्री में मिलता है, जो कि एम तेरह में फुल एच डी तक का है। और फिल्टर्स, माई फिल्टर्स और फेस ये आपको मिलता है यहाँ पर एफ़ ट्वेंटी थ्री में, और माई फिल्टर्स का ऑप्शन यहाँ पर एम तेरह में नहीं है। बाकी देखिए ए आर जोन यहाँ पर दोनों ही डिवाइस में है, प्रो मोड, पैनारोमा मोड आपको दोनों ही डिवाइस में मिलता है, नाइट मोड भी दोनों ही डिवाइस में है, फूड मोड भी दोनों ही डिवाइस में है। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा क्या है एफ़ ट्वेंटी थ्री में, मैक्रो जो ऑप्शन है वो एक्स्ट्रा है, super slow motion, slow motion और हाइपर लैप, ये सारे आइटम यहाँ पर आपको एफ़ ट्वेंटी थ्री में मिलेंगे, जो कि एम तेरह फाइव जी में नहीं है। केवल नाइट मोड को हम छोड़ दिया जाए तो बाकी फीचर्स एफ़ ट्वेंटी थ्री में है जो कि आपको एम तेरह फाइव जी में नहीं मिलेंगे। तो एक कैमरे की दृष्टि से और कैमरा फीचर्स की नज़रिए से हर तरह से यहाँ पर Samsung Galaxy F twenty three M तेरह फाइव जी को बीट करता हुआ दिखता है। दोस्तों अभी तक हमने जो भी यहाँ पर देखा है स्टार्ट से लेके एंड तक, हर तरह से यहाँ पर एफ़ ट्वेंटी थ्री बेहतर लगता है एम तेरह फाइव जी से। अब बारी आती है प्राइस की। तो यहाँ पर एफ़ ट्वेंटी थ्री स्टार्टिंग में मैंने बताया दो वेरिएंट हैं, फोर वन ट्वेंटी एट जिसका प्राइस है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे और सिक्स वन ट्वेंटी एट जिसका प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। वहीं एम तेरह फाइव जी की अगर बात करें तो फोर सिक्सटी फोर जिसका प्राइस है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे और सिक्स वन ट्वेंटी एट जिसका प्राइस है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। यानी कि एफ़ ट्वेंटी थ्री का फोर वन ट्वेंटी एट और एम तेरह फाइव जी का six one twenty eight same range में है। लेकिन यहाँ पर एक और डिफरेंस है, एफ़ ट्वेंटी थ्री में आपको इनबॉक्स अडाप्टर नहीं मिलेगा, आपको अडाप्टर अलग से परचेज करना पड़ेगा ट्वेंटी फाइव what का, जो कि लगभग पंद्रह सौ रुपये का है। लेकिन अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर सैमसंग की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक स्कीम चल रही थी, यहाँ पर आपको वही अडाप्टर दो सौ निन्यानवे रुपये में आपको विद हैंडसेट दिया जा रहा था। यानी कि अगर आप हैंडसेट बुक करते हैं तो यहाँ पर हैंड टू हैंड दो सौ निन्यानवे रुपये का एक एडाप्टर भी बुक कर सकते हैं। तो ये बेनिफिट दिया था सैमसंग ने तो मेरी राय ये है यहाँ पर F23 ज़्यादा बेहतरीन है M13 5G से। तो ये था हमारा F23 और M13 5G के बीच Full Comparison. Ummid krta hu video आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.